तो दोस्तो फाइनली आज हमारे साथ है All New Honda CBR250RR आज Honda ने अपनी All New CBR250 सीरीज को हमारे सामने पेश करा है सबसे खास बात है कि भाईया ये RR सीरीज है तो यहाँ पर आपको दो सिलेंडर मिलेंगे आपको समझाते है क्या कुछ स्पेशल है उसके लावा ये इसका ट्राइकलर टोन है रेट का उप्शन है वाइट का उप्शन और ट्रेडिशनल अपना ब्लू का उप्शन है तो प्रॉपर यहां पर HRC थीम बनके निकल ली है क्या है खास इस काड़ी में कहने के क्या प्राइजिंग के सानी काड़ी रहेगी और इंडिया में क्या इसका कॉंपटीशन है वह आप देख लीजिए अब पैलल टुए इंजन हमेशा थोड़ा सा प्रीमियम चीज रही है कहीं सिंगल से लेंडर हमें स्टार्टिंग से मिल बड़ी सीरीज आती है जहां पर 400 सीरीज है कहने के 500 है लेकर फिर वह सब बहुत ही जादा एक्सपेंसिव है यह तब भी गाड़ी ऐसी है कि जो बजट में है वह आपको दिखाता हूँ बागी यह देख लो भाई तो इन एक्साउस मिलेगा जो की प्रॉपर वर्किंग के स के अंदर वह अलग लेवल की आप फील करेंगे जो श्राउड आप देखेंगे वह किस लेवल का फील करेंगे देख सकते हैं कितने जादा एक्स्टेंडेड है कहीं नहीं 400 या फिर 500 सी सेग्मेंट की बाइक को कॉंपीट कर रही है गाड़ी अपने डिजाइन से वह चीज बिल्कुल पास है कॉमफोर्ट और इंची जो में घाड़ी थोड़ा पीछे है क्योंकि गाड़ी को थोड़ा सा रेस ट्रैक के असाब से बनाए गया है पैर को याप देखो किस असाब से पीछी की और यहां पर फोल्ड़ अपोते और इस तरीके से थोड़ा सा कमिटमेंट से नीचे है ड्राइब वेट तो काफी एजी है कॉनर करने में लेकिन फिरी थोड़ा सा जो फ्रंट एंड यहां पर बल्की रखा गया है वो थोड़ा सा यहां पर जादा आप से एक स्किल सेट मांगेगा और अगर इसको यहां महां आर-3 के मुकाबले कॉमपीट करते है त अभी शाप और काफी जादा ना एक एग्रेसिव लुकिंग आपको यहां पर हड्लाइब और किये गए शोवा के सस्पंशन है यहां पर फोग भी गोल्डन है उसके साथ ही अलॉइस को भी गोल्डन रखा गया है उसके लाबा साइस की बात करें वान टान सेवंटी रेडि लिक्विट कूल उंजन है और यहां पर आप देखेंगे रेडिटर के ओप्शन्स हॉन का प्लेस्मेंट आप नॉटिस करेंगे उसके लाबा जो चैसी यहां पर यूज की गई है उसी तरीके से है कहीं ना कहीं जो आपको हॉन्डा की यह जो सी वी आर वन फिफिटी आर है वो आपने साहँ देती है किस तरीके के डिजान फॉक्शन दोनों भाइक समाप देखिए इसमाप देखिए स्विंगाम आपको बेसिक टाइप मिलेगी यहां पर आपको प्रॉपर ऐलिमिनियम अलॉइ के साथ मतलब जो होना चाहिए नहीं किस पोर्टी बाइक में वह किस तरीके से एक ट्रैडिशनल लोग जो एक स्पोर्टी बाइक का होता है वो मैंटें किया गया है थोड़ा पास साप कंसोल देखेंगे तो हैंडल बार को बहुत जादा एग्रेसिव रखा गया है और एक बड़ी बाइक जो एक बड़ी बाइक वाला फीलेना वो इसके सा है उसके साथ यहां पर देखेंगे थोड़ी सी एसी बाइक यो शेरों में चलाई जा सके मतलब जिसमें जादा कमेट हो आपका नाज चलाना पड़े थोड़ा बहुत ऑफ रोड भी हो तो आप इसमें एसली हैंडल करते वे निकल जाए इस बाइक के साथ एसा नहीं चलेग यह प्रॉपर एक ट्रैक बाइक वाला आपका रोल एक तरह से प्ले करने वाली है और आपको थोड़ा सा जाधा कमेट हो रुके इसके साथ चलना बड़ेगा शोवा कि आपको यहां पर बिक पिस्टन फोक मिलने वाली है जिसके आप नॉमल यहां पर की होल देखेंगे उस यह भी भाईया नोटिस करने वाला पॉइंट है कि हॉंडा को सी वियार में किल स्विच देना है इस साथ देखिए यहां पर जो टैंक श्राउड है टैंक कर डिजाइन है टैंक को बहुत ही जादाना हाई फील करवाता है तो बैठ है अगर आप इसमें तो एक प्रॉपर ज जो क्वालिटी होती है इस्टेवल मुझे फील हो रही है उसके लगा यहां पर सीट का इस तरह के से मामला है जो कि थोड़ा सा स्पोर्टी दान समय रखी गई है कुछ चीज देख रहे है अब यह सारा कुछ यहां पर मैटल है तो यह मैटल ही मुझे फील हो रहा है जो कि है तो यह चीज यहां पर एडिशनल सपोर्टिंग के लिए या फिर एक अलग डिजाइन ले आउट लाने के लिए रखी गई है पीछे का टेल टाइडी है उसको ही शायद यहां पर आपके सामने पेश करने की कोशिश की गई है उसको देखेंगे यहां पर साधी सब्सक्राइब कर देखेंगे गाडी के डिजाइन को बिल्कुल कॉंपलिमेंट कर रहा है एक बिल्कुल बुल वाला लुकार इसकंदर एक जो स्पोर्टी लुक होंडा के नॉमली बड़ी बाइक समाता है आगे से बिल्कुल मस्कुलर सा लुक वह चीज है इसके साहां कही मैंने के फॉर्स ताइम जब हमने इस बाइक को देखा था बहुत ज्यादा इंप्रेस हो गए थे अब प्राइजिंग से थोड़ा सा शॉक भी वे थे उन्हों बताता हम आपको क्योंकि यहां पर देखिए टार साइज साइज तो यह इसका टार साइज है पीछे भी पेटल मेटल है उसके लावा यहां पर ब्रेश्टाउट फिनिश के साथ इस्टील का यूश किया गया उसके लावा राइडर ट्राइंगल किस प्रकार है क्या डिजाइन वह आप नोटेस ही कर रहे होंगे कितना जाधा प्रीमियम है उसके लावा जो स्विंग आम है वह स्पेशल है तो वह आपको यहां पर इसकी चेन स्क्रॉकेट और चेन के साथ नोटेस हो जाएगी तो यह भाई इस खतनाक से दिखने वाली बाइक की सरी कहानी उसके लावा प्राइजिंग सैंस और जो पाउर फिगर है वह एक बार देखते है कि हॉंडा भाई दे तो रहा है तो क्य या प्राइजिंग के साथ इस चीज को देगा सबसे पहले देखी ने जो इंजन आप्शन यहां पर हॉंडा इस गाड़ी के साथ दे रहा है यह एक्ट्वल सीसी है टू फो नाइन पॉंट सैंट सीसी यानिकि टू फिफ्टी सीसी सेग्मेंट की यह पैलेल टो इन इंजन क आफर करती है बारह हजार पांसो आर्पियम पर यह थर्टी एट एट बना रही है जो की काफी साई उसके लावा अगर आप इसके टॉक की बात करें टॉक थोड़ा कम है टॉंटी थी पॉंट्री पॉंट्री एनम का मैक्सिम्ट जो की 11,000 आर्पियम बनेगा तो नियली गाड़िया जमीन आस्मान का अंतर फील कराईगी क्योंकि इसका जो साड़े 12,000 आर्पियम का इंजने ना वहां पर अगर हीरो और बजाज जाने के कोशिश करे तो यह बलास्टो जाएगा वो चीज है वही सब कुछ इंजी नहीं है और कहीं नगई पहला इसी रहता है रह पूरा लियाओट रखा गया है एक स्पोर्ट बाइक को कॉंपलिमेंट करके किया गया है इस पोर्ट बाइक में नेगेटिव रहते है कि टैंक का साइस खोड़ा चोटा रहता है इसमें साड़े 14 लेटर का टैंक यहां पर हॉंटना ने दिया है उसके लाबा कुछ और फंक सब्सक्राइब आप लग्री आजू वाजु लाइट यहां पर आप देखे उसके सांथ यहां पर देखिए अब थोड़ी से ने चोट वसी बाइक लगजी है कई ने के प्राइजिंग में भी आपकी दो लाग की बचा तो रही तो वो डिफ्रेंस एक बहुत बड़ा है उस देखे लोगे 250 kg से नीचे है इस गाड़ी का पूरा वेट और यह सारा जीजे तो यह चीज आपने सब कुछ देख ली 148 एमें का ग्राउंड क्लेश फोड़ा एंडिया गेस आप से इसको दिक्कत भरा बनाएगा आपके लिए साथ यहां पर आपको जो ब्रेकिंग सिस्टम ह आपको जहां पर लॉपर आलॉय है यह कुछ चीजे है और इसकी प्रॉपर शील्डिंग की गई है कोई चीज ऐसी नहीं लगए कि आपको जहां पर लॉग नर्म में आपको दिक्का था है तो होंड़ा की वो चीज खास बात है यहां पर आप देखिए होंड़ा की मैंशनि के तो हो थोड़े अप्छे दिखाए दे और साथी जो ओल फिल्टर है वो थोड़ा सा अवैसा अखा गया है तो आपको नॉमली कार्स के अंदर देखने को मिलता है तो थोड़ा सा पोजिशन ऐसी है कि मैंटनिस्म थोड़ी परस्नली आप करेंगे तो दिक्कत फील करेंग एक ट्रैक रेड़ी मशीन के लिए इस से ज्यादा बेटर क्या ही ऑप्शन रहेगा तो यह रहाँ आपके लिए सी भी आट फिफ्टी आरार का रिव्यू और कहीं आज हम इंडोनेशिया के अंदर है फिलाल इंडिया से 8000 किलोमेटर दूर हूं यहां पर इसकी जो प्राइ साकी 300 को सीधे सीधे हिलाके रखती है तो कावा साकी अगर लेने का मूड है और यामा आर्थी का अगर प्लान है तो वह उबाइकों को कॉंपटीशन है यह आपके सामने तो यामा आर्थी और उस लाइन में अगर आप हो उस चीज के लिए अगर आप मार्केट में हो तब आप इस गाड़ी को देखिएगा और यह मत कहिए गल कि इसकी बैटर अगर आप करिश्मा ले लेंगे या सीवी आर वन फिफ्टी ले लेंगे क्योंकि पूरा पूरा साइग्मेंट यहाब डिफरेंट है तो यह कॉंपटीशन कर रही है यामा आर्थी या फिर आप क्या सक 250 सीरीज को एक तरह से हैड़ अप करती है यह वहां पर जो प्रोड़क्त है ना बहुत अच्छी लाइनप है और जो इंडोनेशन मार्केट यह जानी ही जाती है 22 के लिए 22 के लिए इसकूटर्स के लिए और थोड़ा सा प्रीमियम कार्स के लिए फिलाल इसके लावा इंड सिलेंडर है वह है डेबल सिलेंडर पावर भी यहां पर नियली डेबल से थोड़ी जादा है बस कॉम्पेटिशन है तो इसका यहां महां आर थिरी के साथ है बागी आप से रिक्वेस्ट है कि आप इस गाड़ी को रैंक करिए और मुझे बताएगे कि यहां पर कितनी इसको अब यह साड़ी चाल लाग रुपे में यह इसका स्पेशल देख रहें क्विक्शिफ्टर वाला एडिशन है तो यह भी अलग चीज है और कहीं न कहीं बेस मॉडल इसका तीन लाग से एक शोरूम अगर यहां पर हॉंडा पकड़ दे तो थोड़ा सा अलग मामला और हुसा एक शब्सक्राइब करती है तो आप मत गई एक रुपा और हम से भाग के आगे वो चीज आपको देगी है जो मशीन आपको यह अपर दिखाई गई है अलग लेवल की चीजे जो एक्युपेंट फरंट यहां पर जो हाडवेर इसमें मिला है वह अलग लेवल का है वह यहां पर उससे कॉम्पीट नहीं होगा जो सी बी आर वन फिफ्टी के अंदर मिलेगा या फिर जो इंडिया मापको बजाज आज तुहंड है आर वन फाइब फाइब फॉर मतलब सेग्मेंट में जादा बाइक है ही नहीं होड़ा सा अगर आप इंडिया में स्ट्रीट फोर हंड को देखे वो भी थोड़ा सा बजट के साफ से डेडिकेट की गई है और थोड़ा सा नहीं है फेरिंग और यह टुइन पिस्टन सिलेंडर इन सब चीजों से दूर है आज तक जितनी बाइग कि हम इंडिया में अब तक देखते वारे कहीं है कि रॉल इल्फिल्ड हम इंडि अगर आपने इसका राइसे हल्की सी एक्सपेंसे फ्रेंड में जाती है वागी जिसको बजट बाइक चाहिए उनके पास होंडा की जो एस्पी सीरी जो है यह वाई एस्पी 125 ले लो और को थोड़ा मेलेज और बहतर चाहिए तो उससे नीचे स्पी हांटेड मेलो लेकिन य क्योंकि इसकी अगली वीडियो में CB150R जो की नियो काफे है वह आपके सामने पेश करता हूं अगर आपने इसकी वीडियो देख ली तो शायद इसका राइड रिव्यू आपके सामने आ रहा होगा या फिर ओंडा की जो कार सेग्मेंट है वो भी तो एक तरकी से कवर करना दोरी ना उसका भी अपडेट आपके सामने आना है फिर उसके बाद इस गाड़ी की वीडियो आपके सामने पेश करते हैं वीडियो को लाइक करिए का चानल को सब्सक्राइब कीजिए का मिलते बर ऐसी और नहीं वीडियो को साहाँ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत बं ने मात्राइब